जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज भुलंद करनी पड़ती है बोल किलब आजाद है तेरे दियूस क्लिक पर मेरे साथ मुझे काफी खुशी हो रही है कि मेरी बहन जो बहुत केपबल करमट है कि वो मेरे साथ अब काम करें नवसकार बोल कि लबाजाद है तेरे और आज सियासत में घूचाला गया है जियां प्रियंका गांधी ने आपचारिक तोर पर सियासत में प्रवेश कर लिया है और आपचारिक हम इसलिए कह रहे हैं कि अब वो कॉंग्रिस की महासचिव हैं और एहम बात ये कि उन्होंने अमेठी और रायबरेली से बाहर कदम रखा है जिसकार्थ ये है कि अब वो पूरवी उत्तरपदेश और खासकर बनारस की सियासत पर उनकी निगाह रहेगी इसका मतलब ये है दोस्तों कि अब और मेरा आकलन ये और आज मैं अमूवन भविश्यवानी नहीं करता मगर मेरा ये मानना है कि हो सकता है कि बनारस में प्रियंका गांधी सीधी चुनौती प्रधानमंत्री नरेंद्र बोधी को तें और ये भी हो सकता है कि सियासत कुछ इस तरह से उभर कर आए कि प्रियंका गांधी विपक्ष की साजहा उम्मीदवार हो जाएं और अगर ऐसा होता है दोस्तों तो यकीन मानिये उस वक्त जो भी पत्रकार बनारस में होगा उसे उस पूरे इवेंट को कवर करने का जो मज़ा है ना वो मज़ा दुगना हो जाएगा तो मैं ये भी कहना चाहता हूँ दूसरा एक विकल्पी हो सकता है कि हो सकता है वो राइबरेली से चुनाब रड़ें क्योंकि सोनिया गांधी की तबियत लगातार खराब रहती है मुझे नहीं लगता अब वो फिर से चुनाब रड़ेंगी तो हो सकता है वो राइबरेली से चुनाब रड़ें मगर पूर्वी उत्तर पदेश में उनका कदम रखना एक बहुत माइने रखता है क्योंकि पूर्वी उत्तर पदेश में कहीं न कहीं भारती जनता पार्टी की नब्स है पूर्वी उत्तर पदेश में गुरक पूर भी है दोस्तों तो कहा जा सकता है कि योगी और मोदी इन दोनों की सामोहिक सियासी ताकत जो है वो पूरवी उत्तर पदेश में है और प्रियंका गांधी उन्हें वहां चुनौती देने गई है इसके माइने क्या होगे? देखे इसका जो सबसे पहला परिणाम यह होगा कि अब भारती जनता पार्टी सीध है वन्षवाद की सियासत को लेकर कॉंग्रिस पर हमला बोलना शुरू कर देगी और वो हो भी हो गया है आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि किस तरह से संबित पात्रा ने अपनी त्वरित प्रतिक्रिया में कहा कि कॉंग्रिस जो है वो वन्षवाद से आगे बढ़ भी नहीं सकती तो जैसे कि मैंने कहा वन्षवाद को लेकर हमला शुरू हो जाएगा दूसरा उनके पती रॉबर्ट वाडरा जिनोंने उनको बढ़ाई दी है अपने फेस्बुक के इस पोस्ट के जरिए रॉबर्ट वाडरा मुझे आपको बताने की जरत नहीं कि 2013 में भारती जानता पार्टी ने बाकाइदा एक प्रेस कॉन्फरेंस की थी ओपरेशन दामाजी के नाम से रवेशंकर प्रसाद ने उस प्रेस कॉन्फरेंस को संबोधित किया था और कम से कम उस्वक जिस तरह से उन्होंने अपनी बाते रखी थी ऐसा लग रहा था कि भारती जानता पार्टी के सत्ता में आने के बाद ही तो सवाल ये है कि एक बार जब प्रियंका गांधी सक्री हो जाएंगी तो मान के चलिए रॉबर्ट वाडरा पर सिरे से हमला शुरू हो जाएगा और रॉबर्ट वाडरा का सहारा लेकर भारती जनता पार्टी कॉंग्रिस पर हमला करेगी इसका क्या परणाम होगा दोस्तों? इसका परणाम यह होगा कि जो भारती जनता पार्टी के कटर सपोर्टर्स हैं वो तो खुश हो जाएंगे क्योंकि देखे जो कटर सपोर्टर्स हैं जो मोधी भक्त हैं उनके अंदर एक नफरत है गांधी परिवार को लेकर और खासका रॉबर्ट वाडरा को लेकर नफरत और भी ज्यादा हो जाती है लहाजा अगर रॉबर्ट वाडरा को लेकर हमला होगा तो स्वाभाव एक सी बात है कि वो दे वुड बी प्लेंग टो गैलरी अब रही बात रॉबर्ट वाडरा पर क्या कोई कारवाई हो सकती है देखे जिस तरह से तमाम एजनसीज चाहे E.D. हो चाहे C.B.I. हो तमाम जो जाच एजनसीज जिस तरह से कब्जे में हैं इस वक्त मोधी सरकार के जिस तरह से नतमस्तक हैं उनके सामने मुझे हैरानी नहीं होगी अगर रॉबर्ट वाडरा के खिलाफ आने वाले दिनों में कदम उठाया जाए क्योंकि देखिए ये जो कांग्रिस निचाल चली है इसकी कल्पना किसी ने नहीं की थी कोई पत्रकार नहीं बता पा रहा था आपको याद होगा राहूल गांधी ने कहा था कि हम उत्तरपदेश में एक बहुत बड़ा सप्राइज लेकर आ रहे हैं लोग बहुत सी बाते कर रहे थे लोग कह रहे थे कि हो सकता है वरुन गांधी जो है वो उत्तरपदेश के इंचार्ज बन जाए यानि कि वरुन गांधी बीजेपी छोड़कर कॉंग्रेस आ जाएं क्योंकि बताया जा रहा है कि वरुन गांधी कोई बहुत जादा खुश नहीं है बीजेपी में रहकर तो ऐसा हुआ नहीं लहाजा प्रियंका का जो ट्रंप कार्ड चला है वो बहुत दल्चस्प है अब सवाल ये कि क्या बुआ बबुआ का जवाब भाई बहन है यानि कि क्या कॉंग्रेस जिस तरह से ये दाओ खेल रही है उसका नुकसान कहीं समाजवादी और बसपा के गडबंधन को नहीं होगा इसको लेकर दोस्तों मेरी दो थेउरीज है थेउरी नंबर एक ये है दोस्तों कि हो सकता है कि कॉंग्रेस जितना ज्यादा उरजावान होगी उत्तर प्रदेश में जितना ज्यादा ताकतवर होगी इसका नुकसान भारती जनता पार्टी को होगा क्योंकि देखे मुझे आपको बताने की जरुवत नहीं है कि यूपी के अंदर ठाकुरों को छोड़के जो फॉरवर्ड कास्ट भी है वो बहुत ज्यादा खुश नहीं है बीजेपी से तो मुझे लगता है कि हो सकता है कि ब्राह्मनों का वोट बट जाए वैशों का वोट बट जाए तो इसकी गुंजाइश बनी हुई है मगर जैसे मैंने कहा गुंजाइश गुंजाईश बनी हुई है क्या दूसरी तरफ वो सपा बसपा को नुकसान पहुचा सकते हैं पूरी गुंजाईश है उसकी भी कैसे मैं आपको बताता हूँ सपा बसपा की ताकत होंगे दलित, ओबीसीज मुसलमान अब मुझे आपको बताने की ज़रुत नहीं है कि राश्ट्री इस तरफ पर जैसे जैसे कॉंग्रिस का कद बढ़ता जाएगा तीन राज्यों में चुनाव जी चुके हैं और इन तीन राज्यों में चुनाव जीतने के बाद ना सिर्फ कॉंग्रिस में आत्मे विश्वास बढ़ा है कॉंग्रिस के सपोर्टर्स में आत्मे विश्वास बढ़ा है उनके वोट बैंक में आत्मे विश्वास बढ़ा है बलकि मुसल्मान भी अब उमीद भरी निगाहों से कॉंग्रिस की तरफ देख रहा है क्योंकि मुसल्मान का इस वक जो लक्ष है कि वो भारती जनता पार्टी को सत्ता में दोबारा नहीं देखना चाहती खासकर जिस तरह से मॉब बिंचिंग की घटना है पिछले साड़े चार साल में हुई है जिस तरह से एक अराजकता का माहौल उनके लिए पैदा किया गया है तो क्या मुसल्मान जो है वो बढ़ तो नहीं जाएगा जैसे कि उत्तरपदेश की चुनावों की दौरान भी हुआ था बेहन जी ने आपको याद होगा कि सौ मुसल्मानों को टिक्टें दे दी थी और उसका परणाम ये हुआ था दोस्तों कि मुसल्मान का वोट बढ़ गया था और नुकसान जो है फिर बीजेपी विरोधी मोर्चे को हुआ तो मुझे ऐसा लगता है कि मुसल्मान टैक्टिकल वोटिंग करेगा मुझे ऐसा लगता है कि वो उन लोगों को हराएगा जो भारती जानता पार्टी को हराने के मूड में होगी या स्थिती में होगी यानि कि उन लोगों को वोट करेगा मगर यकीनन ये तमाम थियोरीस के हम बात भी कर लें तो बहुत दिल्चस्प हो गए है सियासत और मुझे लगता है कि अब सियासत और गर्म होगी गर्म ही नहीं होगी, बहुत बदनुमा भी होगी, बहुत बदसूरत भी हो जाएगी क्योंकि देखे जैसे ही प्रियंका गांधी का नाम याद आएगा तो उनके पती का नाम उनसे चुड़ जाएगा यानि कि रॉबर्ट वाडरा और जैसे ही रॉबर्ट वाडरा का नाम आएगा तो जैसे ही रॉबर्ट वाडरा का नाम या गान्धी परिवायर का नाम आता है तो मुझे आपको बताने की जरुवत नहीं है कि भारती जानता पार्टी और उनके तमाम समर्थक शालीनता की तमाम हदों को पार कर देते हैं लहाजा सियासत दिल्चस्प होगी मगर बहुत ज्यादा स्तर भी गिरेगा अब ये देखना है कि कॉंग्रेस नुकसान किसे पहुँचाने वाली है क्योंकि देखिए अब इसमें दो राएं नहीं हैं कि कॉंग्रेस अब उत्तर प्रदेश में बड़ा दाव खेल चुकी है और उसकी निगाह न सिर्फ 2019 के लोकसाभा चुनाव पर है बलकि आगे भी क्योंकि वो चाहती है कि उसका जो काडर है उसका जो जमीनी कार करता है जो एक अरसे से खामोश पड़ा हुआ था उत्तर पदेश के अंदर उसमें जान आ जाए और प्रियंका गांधी वो कुंजी साबित होने वाली हैं वो सूत्र साबित होने वाली हैं जो उसके कार करता के अंदर उत्तर पदेश के अंदर जान फूकेगा क्योंकि अब कॉंग्रिस इन दोनों मूर्चों के इलावा है ने कि भारती जनता पार्टी और सपा बसपा इसके इलावा एक तूस तीसरे विकल्प के तौर पर उभर कर आ रही है सियासत बहुत दिल्चस्प है और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि भारती जनता पार्टी के पास धन बल है धन बल है उसके पास कई स्ट्राटीजिस हैं और मान के चलिए अगर अगर प्रियंका गांधी ने मन बना लिया या कॉंग्रिस ने बन बना लिया प्रियंका गांधी को बनारस से उतारने का हलाकि विकल्प मैंने एक बार फिर दोरा दू दो सकते हैं या तो राय बरेली जाएंगी या फिर बनारस जाएंगी मगर अगर वो बनारस से चुनाव लड़ती हैं तो आप मान के चलिए दो से तीन महिने भारती जनता पार्टी के तमाम जो नेता हैं और केंद सरकार का जो पूरा कैबिनेट है वो अपना काम भूलके बनारस में आ जाएगा यान के पूरी कैबिनेट जो है वो बनारस से चलेगी और मीडिया का बहुत एहम किरदार होने वाला है दोस्तों जब आप सोच सकते हैं नफरत भरे प्रोपेगांडा को पहलाने में मीडिया ने मदद की है भारती जनता पार्टी की तो कॉंग्रिस पर हमला करना और प्रियंक गांगी को धता बताना उन्हें छोटा बताना वो ते एक बहुत सामान निसी जीज़ है बर जो भी है मुझे लगता है भारती जनता पार्टी और कॉंग्रिस अब जैसे जैसे हम 2019 के इन चुनावों की तरफ बढ़ रहे हैं अब मुझे ऐसा लग रहा है कि सियासत अब इन दोनों स्तंभों के आसपास घूमेगी खैर बोल किलब आजाद हैं में बस इतना ही मेरी आप से अपील है कि आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल नियूस क्लिक को सबस्क्राइब करें अब इसार शेर्मा को दीज़े अजासत नमस्कार